रूस यूक्रेन के बीच युद काज एक महीना पूरा हो चुका है आज ही के दिन 24 फरवरी को रूस की रेड आर्मी यूक्रेन भी घुसी थी लेकिन एक महीने बीच जाने के बाद भी रूस यूक्रेन को जुका नहीं पाया है अब योनेसी में मिली हार से भी रूस का मनुबल तूटा है देर राथ हुई स्युक्त राष्ट सुरक्सवा परिशोद की सी बैठक में रूस को बड़ी हार का सामना करना पड़ा रूस ने युक्रेन में मानविय मदद के लिए प्रस्ताफ पीश किया था प्रस्ताफ पर 15 में से 13 देशों ने वोट नहीं डाले इसमें भारत भी श्वामिल था प्रस्ताफ के समर्थन से सिर्फ रूस और चीन ने वोट किया सयुक्त राष्ट में रूस के प्रस्ताफ पर वोट नहीं दे कर भारत ने फिर साबित किया कि हम युक्रेन युद्ध पर तठस्थ हैं ना किसी के साथ ना किसी के खिलाफ इससे पहले भी पश्चमी देशों की तरफ से रूस के खिलाफ लगाये गई मिंदा प्रस्तापर भी भारत ने यही रुक अपना आये था जिसको लेकर कई नाटो देश सवाल उठा रहे थे ऐसे में कहीं न कहीं रूस का मनुबल जो है वो अंतराश्चिय तोर पर तूटता हुआ कम होता हुआ नजर आ रहा है वही बात आप आम लोगों की कर लेते हैं आम लोग जैसे कि आप मैं हम सब क्योंकि महिंगाई की मार हम सब पर पड़ रही है तो दिल्ली में अब CNG गैस के लिए भी लोगों को ज्यादा कीमत चुकानी होगी दिल्ली में आज से CNG के दाम में 50 पैसे का इजाफा हो गया है आज से CNG के लिए 69.01 रुपे की बजाए अब लोगों को 69.50 रुपे चुकानी होंगे और इससे उनकी गाड़ियों को चलाने का खर्च भी बढ़ जाएगा इसी को लेकर कॉंग्रेस को बैठे बिठा एक और मुद्दा मिल गया कॉंग्रेस लगाता पहले भी सरकार को घेरती आई है और अब भी सरकार को घेर रही है तो कॉंग्रेस प्रवक्ता रणदीप सिंग सूट्रेवाला ने इन बढ़ते दामों को लेकर केंदर की मोदी सरकार पर निक्षाना साथ दिया और ट्वीट के जरीए सभी बढ़े हुए दामों का हवाला देते हुए सुभा को महंगाई वाली मॉर्णिंग करा दिया उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है कि अब घर की गैस के साथ आटो टैक्सी बस किराया भी भड़ेगा ऐसे में आम जंता पर दोहरी मार पढ़ती हुई नजर आएगी आपको तादे कि लगातार कॉंग्रेस केद्र सरकार को केर रही थी कि जैसे ही चिनाब खत्म होंगे वैसे ही केद्र सरकार महंगाई का जो ठीक रहा है वो आम लोगों पर फोड़ती हुई नजर आएगी पर ऐसा होता हुआ नजर आ रहा है मैंगाई का जटका आम जनता को लगातार लग रहा है CNG, PNG के दाम बढ़ चुके हैं जो गैस सिलिंडर था वो पहले ही बढ़िया है ऐसे में हर तरफ से लोग हताश नजर आ रहे हैं वहीं बात अब पश्यम मंगाल की होगी पश्यम मंगाल के वीर भू में जो दर्दनाक घटना घटी उसे बंगाल से लेकर दली तक की राजनीति को गर्मा दिया इस घटना में आठ लोगों को जिन्दा जला दिया गया है अब राजनितिक दलों के बीच वहाँ पहुंचकर राजनितिक रोटिया सेखनी की होड भी लग गई है अज मुखे मंतरी ममता बनर जी घटना सल का दौरा करने वाली है तीन दिन बाद इतना ही नहीं कॉंग्रिस लेता अधिरंजन और वीजोपी का प्रतनिदी मंडल भी वीरभूम जाएगा वहीं दिल्ली में तुर्णमर कॉंग्रिस का प्रतनिदी मंडल केंवरिये ग्रह मंतरिया में शाह से मुलाकात कर सकता है इस मामले में अब तक 22 लोगों को गरफतार किया जा चुका है कल शुबेंदू अधिकारी की अगवाई में राजु बीजोपी की प्रतनिदी मंडल को घटना स्थाल तक पहुँशने के जाज़त नहीं मिली थी इसके बाद शुबेंदू अधिकारी रामपुर हार्ट के हॉस्पिटल पहुँचे जहां इस नरसंखार के शुकार हुए घाईलो समलाकात की राजु बीजोपी के दल को रोकने के बाद दिली में जोपी नर्डा ने पांच सदस्यों का एक प्रतिंदी मंडल बनाया जो आज विर्भूम का दौरा करेगा इस दल में चार पूर आईपियस है ये टीम घटना वाली जगह पर जाएगी सही जानकारे के साथ जांच करेगी और जल से जग अपनी रिपोर्ट जो एपी नर्डा को सौपेगी आपके दादे कि दो दिन पहले ये नसंखार हुआ जिसमें सरकारी आकडों के मताबिक आठ लोगों की जान गई है वैसे अगर आम जनता की माने जो चश्मदीद है उनका कहना है कि कई और लोग घाइन हुए है इस पूरे मामले को लेकर राजनिती तो गर्माई हुई है सा पार्थी साथ वजह साफ नहीं हो पाई है क्या किद्ग्या वजह थी और क्यों ऐसा किया गया है लेकिन Bengal से लेकर दिलि तक जो राजनितिक रोटियां सेखने का काम है वो पार्ठियां लगातार करती हुई नजर आ रही हैं तमाम जो कत्रिदी मंडल है अलगलग पार्ठ झाल झाल